स्वागत है आप सबका वुमेन बिग बैश लीग के मैच नंबर एक के अंदर। मुकाबला है यहाँ पर सिडनी सिक्सर्स बनाम मेलबर्न स्टार्स के बीच में, जो खेला जाएगा नॉर्थ सिडनी ओवल के ऊपर। मैच टाइमिंग है दोपहर के दो बज के दस मिनट। तो फिर से आपको यहाँ पे बहुत ही बढ़िया टूर्नामेंट देखने को मिलेगा। ये नाइन्थ एडिशन है वुमेन बिग बैश लीग का। इस टूर्नामेंट के अंदर टोटल 59 मैचेस खेले जाएंगे अलग अलग 14 वेन्यूज के ऊपर। स्टार्ट होगा 19 अक्टूबर को और इसका फाइनल खेला जाएगा 2 दिसंबर को। तो let's see इस क्लैश के अंदर क्या होता है। बड़े रोमांचक आपको मैचेस देखने को मिलेंगे। या आप फोटोशूट देख सकते हो, हर एक प्लेयर्स के हर एक टीम से यहाँ पर आए हुए हैं। जैसे आप देख सकते हो किम गार्थ है, पैरी यहाँ पे वरेम है। तो बहुत ही बढ़िया मैचेस होते हैं। One of the most competitive tournament होता है वर्ल्ड क्रिकेट के अंदर in the women's T twenty हम देखते हैं। तो ये देखो आप, इस चमचमाती ट्रॉफी के लिए आपको टोटल आठ टीम्स कंपीट करती हुई दिखेंगे। तो let's see, जो आपके डेढ़ महीना है ना, आपको पता ही नहीं चलेगा कैसे गुजर जाएंगे। इतने बढ़िया मैचेस हैं वुमेन बिग बैश लीग के, और वर्ल्ड कप भी चल रहा है उन्नीस नवंबर तक। तो बहुत ही रोमांचक मैचेस आपको देखने को मिलने वाला है। हाईली थ्रिलिंग दिन होंगे आपके ये। अब देखो इस वीडियो के अंदर टोटल 76 स्लाइड्स है जो आपको हेल्प करेगी बेस्ट फैंटेसी टीम बनाने के अंदर। तो आपको करना क्या है, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना है। मेरा काम क्या है, आपको बेस्ट कंटेंट ला के देना। ये फिक्चर भी आप देख सकते हैं पूरा वुमेन बिग बैश लीग का। और आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, मैं बताता हूँ क्यों। टॉस होगा डेढ़ बजे के आसपास और मैच स्टार्ट होगा दो बज के दस मिनट। इस चालीस मिनट के अंदर मैं आपको लाके दूंगा पिचेस की photos, playing eleven with the batting order, कितने बॉलर्स बॉलिंग कर सकते हैं। इस मैच में आपको पैरी खेलती हुई नहीं दिखेंगी, एलाइस पेरी। रीजन थोड़ी देर में बताऊंगा। तो टीम को कॉम्बिनेशन क्या होगा, कौन बॉलिंग करेगा कौन नहीं करेगा, ये सारी जानकारी आपको मैं प्लेइंग इलेवन देख के टेलीग्राम पे बता दूंगा। तो ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम नहीं है कोई दिक्कत की बात नहीं है, मैंने आपके लिए व्हाट्सएप चैनल भी बनाई हुई है, ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। चलते हैं पिच रिपोर्ट की तरफ। नॉर्थ सिडनी ओवल के ऊपर मैच है, बड़ा खूबसूरत है ग्राउंड, आप देखें क्या व्यू आता है स्टेडियम का, आइकॉनिक व्यू है। न्यू साउथ वेल्स के अंदर स्टेडियम मौजूद है सिडनी के अंदर। अब देखो इस वेन्यू के ऊपर अभी रिसेंटली इसी महीने अक्टूबर के अंदर दो मैचेस हुए थे, एक तारीख को और दो अक्टूबर को। ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज वुमेन का पहला और दूसरा टी ट्वेंटी इसी वेन्यू के ऊपर खेलेगा था। हमने कवर किया था, हमने देखा था पहले मैथ्यूज ने क्या किया था, कमाल की इनिंग्स खेली थी। अब देखो उस मैच में हुआ क्या, हुआ कुछ नहीं था। ये देखो आप, जो लास्ट मैच था दो अक्टूबर को, उसके अंदर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करने आती है, दो सौ बारह बनाती है, सबको लग रहा था ऑस्ट्रेलिया जीत जाएगी, ठीक है। फिर आप देखो जो टीम थी वेस्ट इंडीज वुमेन की, वो चेस करने आती है। स्टेफनी टेलर ने कुछ साठ रन बनाए थे, हेली मैथ्यूज ने शतक बनाया था और टारगेट चेस कर लिया एक बॉल रहते। बहुत ही शानदार मैच था वो। उससे पहले एक सौ सैंतालीस बना था, ये बनाए थे वेस्ट इंडीज ने और उसमें से हेली मैथ्यूज ने निन्यानवे ठोक दिया था, सोचो अकेले ने। फिर यहाँ पे आती है ऑस्ट्रेलिया वीमेन चेस करने, उन्होंने चौदह ओवर के अंदर टारगेट चेस कर दिया, आठ विकेट से जीत दर्ज करी। उससे पहले 118 बना, टीम ऑल आउट हो गई। जो टीम चेस करने आती है चौदह ओवर के अंदर टारगेट चेस कर जाती है। 147 बना, टारगेट चेस नहीं हुआ। 144 बना, टारगेट चेस नहीं हुआ। 156 बना और यहाँ पे टारगेट चेस हो गया। मैं सीरियसली कहूँ, हाई स्कोरिंग वेन्यू है, रन्स बनते हैं और क्वालिटी बॉलर्स भी यहाँ पर गेम में आते हैं। अब देखो इस वेन्यू के ऊपर सिडनी सिक्सर्स का होम ग्राउंड है। कैसे कह सकता हूं मैं ये मैच कहाँ पे हो रहा है? नॉर्थ सिडनी ओवल सिडनी। भाई साहब इसमें दो बार तो सिडनी का नाम आ रहा है और इस मैच में आपको सिडनी की टीम खेलती हुई दिख रही है, सिडनी सिक्सर्स, तो इनका होम ग्राउंड है। इस वेन्यू के ऊपर सिडनी सिक्सर्स वुमेन ने 21 मैच खेला है, 14 मैचेस यहाँ पर जीता है। वहीं बात करते हैं मेलबर्न स्टार वुमेन की, आठ मैच खेला है और पांच मैचेस यहाँ पे इन्होंने जीता है इस वेन्यू के ऊपर। क्या ट्रेंड चला है? बैटिंग फर्स्ट इस वेन्यू के ऊपर छह मैचेस जीते गए हैं, चेस करते हैं यहाँ पर आठ मैचेस जीते गए हैं। ये एक चेसिंग वेन्यू जो मैंने ऑब्जर्व किया है, यहाँ पे टारगेट चेस हो जाते हैं बड़े बड़े, under the lights ball skid करती है। ये मैच सात चालीस को स्टार्ट होगा, सात बज के चालीस मिनट पे स्टार्ट होगा ऑस्ट्रेलिया के अंदर। अपने भारत के अंदर तो दोपहर के दो बज के दस मिनट बजेंगे, तो ये रात के अंदर ये मैच स्टार्ट होगा वहां पे। तो बॉल और अच्छे से आनी चाहिए, यहाँ पर रन बनने चाहिए, अंडर द लाइट स्किड करती है बॉल। इस वेन्यू पे जो लास्ट मैच था Australia women versus West Indies women का दो अक्टूबर को, उस मैच में पांच विकेट पेसर के नाम था और चार विकेट स्पिनर्स ने निकाला था। ओवरऑल विकेट कॉलम को समझते हैं। लास्ट चौदह मैचेस के अंदर पेसर्स ने इस वेन्यू के ऊपर 82 विकेट्स निकाले हैं। पहली पारी में 42 है, दूसरी पारी के अंदर 40 है। लगभग सेम टाइप ऑफ हेल्प मिली है। राइट आर्म पेसर सतहत्तर, लेफ्ट आर्म पेसर्स का पांच विकेट है। स्पिनर्स की बात करें 68 विकेट्स निकाल रखा है यहाँ पे। पहली पारी में स्पिनर्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, चालीस विकेट है। सेकंड इनिंग्स में मात्र अट्ठाईस विकेट है। ऑफ स्पिनर्स तीस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, लेग स्पिनर्स का चौदह, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का ट्वेंटी फोर विकेट्स है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ पिच के फोटो की तरफ। रिसेंटली जब यहाँ पे मैचेस हुए थे ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज वुमेन के इसी अक्टूबर महीने के अंदर, तब पिच ऐसी दिखी थी। ये देखो आप, ऐसी पिचेस यहाँ पे दिखती है। बहुत ही फ्लैट ट्रैक था, मैं सीरियसली कहूँ तो। ये देखो आप, सामने की बाउंड्री 68 मीटर्स, स्क्वायर बाउंड्रीज आपको दिखेंगी 55 मीटर की। अगर बीच वाली पिच से मैच होता है, अगर एक साइड छोटा एक साइड बड़ा होता है तो 60 मीटर एक तरफ, 50 मीटर एक तरफ आपको देखने को मिलेगा। डायमेंशंस तो बदलते रहते हैं। ये स्टेडियम का आप व्यू देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत ग्राउंड है। ये दिख रहा है आपको ओपेरा हाउस है, ये ये वाला, ये अपना लोटस टेम्पल जैसा दिल्ली के अंदर है ऐसा ही है। बहुत ही खूबसूरत ग्राउंड है, पास ही के अंदर पूरी सिटी है यहाँ की सिडनी की। ऐसा नहीं है स्टेडियम कहीं अलग बस रहा हो, एकदम सिटी के बीच में स्टेडियम है पूरा, अगल बगल में बड़ी बड़ी इमारतें हैं। ये देखिए आप, यह है अपना नॉर्थ सिडनी ओवल का स्टेडियम।
शाम के टाइम पे तो और प्यारा लगता है स्टेडियम में। देखो आप रात के टाइम पे ये देखो क्या व्यू आ रहा है भाई सब स्टेडियम का। बारिश के चांसेस जीरो परसेंट है, बारिश आ जाए तो बात अलग है। मैंने वेदर फोकास्ट चेक किया था वीडियो बनाने से पहले, चाहिए तो मैं आपको अपने क्रोम की हिस्ट्री दिखा के दिखा दूंगा अभी चाहिए तो, ठीक है। अब देखें ये स्पेशल पिच रिपोर्ट है from the North Sydney Oval. कैसी लगी मेरे को कमेंट करके बताना। चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लो, घंटे बटन दबा दो। फाइनल पिक्चर्स की फोटोज टेलीग्राम व्हाट्सएप चैनल पे दे दूंगा। न्यूज़ की बात करते हैं तो सिडनी सिक्सर्स की हेड कोच है शैलोट एडवर्ड्स, लेडीज हैं, कैप्टन इस टीम की आपको देखने को मिलेंगी पेरी। बट अभी पहले मैच के अंदर पेरी नहीं खेल रही। रीजन क्या है, जो last year women Big Bash League का फाइनल हुआ था, एट्थ एडिशन का, नौवां एडिशन है, लास्ट ईयर जो फाइनल हुआ था एडिलेड स्ट्राइकर्स के अगेंस्ट, उसके अंदर इनको स्लो ओवर रेट का चार्ज लगा है और एक मैच के लिए बैन किया गया। तो पेरी इस मैच में नहीं खेलेंगी, गार्डनर इस मैच में कैप्टनसी करेंगी। सिडनी सिक्सर्स ने दो टाइटल जीते हैं बैक टू बैक ईयर्स के अंदर, 2017 और 16 के अंदर। लास्ट ईयर रनर अप थी, 11 मैचेस जीते थे, सबसे बेस्ट टीम दिखी थी लास्ट ईयर, बट फाइनल में आके हार जाती है। दो मैच हारी थी, एक मैच इनका नो रिजल्ट गया था। मेलबर्न स्टार्स के हेड कोच जोनाथन बैटी हैं और कैप्टन मैग लनिंग है इनकी, टाइटल एक भी बार नहीं जीता। लास्ट ईयर सिक्स्थ फिनिश किया था, पांच जीत छह हार और तीन मैच इनके नो रिजल्ट गए थे। टेस फ्लिंटॉफ इस मैच से बाहर है, उनको हैमस्ट्रिंग इंजरी भी है जो डब्ल्यू एन सी एल में हमने देखा था। दोनों टीम्स ने आपस के अंदर सोलह मैचेस खेले हैं और सात मैच सिडनी जीती है, मेलबर्न यहाँ पर आठ मैच जीती है, एक मैच इनका नो रिजल्ट गया। ग्यारह की बात करते हैं, अलाइसा हेली यहाँ पर ओपन करेंगे, विकेट कीपर बल्लेबाज हैं। सुजी बेट्स आएंगे यहाँ पर इनके साथ ओपन कर रहे हैं, ओवरसीज प्लेयर न्यूजीलैंड से आती हैं। गार्डनर कैप्टन है, एरिन बिन्स टू डाउन आती हैं, क्लोए टायरन आपको थ्री डाउन दिखती है, मथाल्डा करमिचेल है, फिर यहाँ पे Angela Gainsford, Macklin Brown, Jess Kerr, Laura Chittel की भी यहाँ पे इंजरी कंसर्न है, अभी तक सिडनी सिक्सर्स ने अपना स्क्वाड डिक्लेयर नहीं किया है। कैट पैटरसन बहुत अच्छी बॉलर है, जैवलिन थ्रो करती है, इनकी बाजू में बहुत दम है। पैरी बेंच पे गैबी सटक्लिफ है, जड एलन है, इमा ह्यूक्स और कैट पिले भी आपको दिखती हैं। मेलबर्न स्टार्स बहुत सॉर्टेड टीम लगती है भी। सोफिया डंकली ओपन करेंगी मैग लनिंग के साथ, कैप्टन है। कैप्सी वन डाउन आती हैं, माया बुशीर टू डाउन आती हैं, Annabel Sutherland three down, Olivia Henry आनी चाहिए जो डब्ल्यू एन सी में अच्छे फॉर्म में थी, Kim Garth, Nicole Faltum, Sasha Moloney off spinner है, Sophia Day left arm orthodox spinner, Millie work इसने बहुत वर्क किया, इसके पास अच्छी पेस है, अंडर नाइनटीन की प्लेयर ऑस्ट्रेलिया की, राइट आर्म फास्ट बॉलर है ये। बेंच पे टेस्ट फ्लिंटॉफ, रियाज एमसी के नाम पे भी नजर रखिएगा, बहुत अच्छी क्रिकेटर है और मैं किसी पे भी नहीं कहूंगा बेंच से नजर रखने के लिए, एक रियाज एमसी के ना सिर्फ। अलाइसा हेली चौदह मैचेस खेल चुकी है against Melbourne Stars head to के अंदर, 539 रन है, 159 का स्ट्राइक रेट है, 41 की औसत है और इसने चार कैचेस दो स्टंपिंग करी है हेड टू के अंदर। बैटिंग फर्स्ट छः पाँच नौ चार सत्तर पैंतीस एक सौ छः नाबाद फोर्टी थ्री इकतीस। चेस के ऊपर इक्कीस, सत्ताईस, एक सौ ग्यारह, सत्तावन, चौदह, अच्छे नंबर्स हैं इनके। वेन्यू के ऊपर चौंतीस मैच के अंदर 930 रन है, 16 कैचेस, 15 स्टंपिंग करी यहाँ पे, दो शतक, तीन अर्धशतक, पांच बार थर्टी किया है। थर्टी मतलब होता है तीस से पचास के बीच में इसने कितनी बार स्कोर किया है, वो जानना भी जरूरी है। बत्तीस इनिंग्स में इसने ऐसे कारनामे करे हैं। फॉर्म बत्तीस, बैटिंग नहीं आई, अड़तीस, अठारह, जीरो, छप्पन, बारह, तेईस, चौबीस, सात, तेरह, आठ, सोलह, इस तरह से इसका फॉर्म रहा है। Let's see. UK के अंदर स्ट्रगल कर रही थी ये, इंग्लैंड के अंदर जो एशेस हुई थी विमेंस की, बट यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में अच्छी दिखी अगेंस्ट वेस्ट इंडीज अभी तक। सूजी बेट्स ग्यारह मैच में 179 रन है, हेड टू हेड के अंदर अगेंस्ट मेलबर्न स्टार्स 98 का स्ट्राइक रेट है, कोई खास नंबर्स नहीं है, आठ, दो, छः, बारह, छत्तीस, अठारह, अट्ठाईस, चार, एक। चेस के ऊपर 54 नाबाद और 10 है। इस वेन्यू के ऊपर 10 मैच में एक सौ पिचहत्तर रन है, जो है मैदान अपना North Sydney Oval. Batting first तैंतीस, फोर्टी एट, तीन, पाँच, छः, चेस के ऊपर एक, एक, फोर्टी वन, सत्ताईस, दस। रिसेंट फॉर्म बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है इस प्लेयर के ऊपर। 45 लास्ट मैच में अच्छी पारी थी, बट उससे पहले चौदह, नौ, चौदह, एक, छत्तीस, अठारह, सोलह, तीस, तेईस। Let's see क्या करेगी इस गेम के अंदर ये। एश गार्डनर ग्यारह मैचेस में 333 रन है। इस टीम के अगेंस्ट इसने 2018 के अंदर एक शतक बनाया था 114। बहुत अच्छी प्लेयर है, बॉलिंग भी करेगी, बैटिंग भी करेगी, इस टीम की कैप्टन भी हैं, ग्यारह विकेट्स निकाल चुकी हैं, साढ़े सात की इकोनॉमी है और सत्रह का स्ट्राइक रेट है। स्ट्राइक रेट मतलब हर सत्रह बॉल में इसको इस टीम के अगेंस्ट विकेट्स मिलता है। बॉलिंग फर्स्ट तीन में तीन, बॉलिंग सेकंड आठ में आठ विकेट है, पांच बार विकेट लग गई है। पूरे ये चौबीस बॉल डालनी चाहिए, पूरे चार ओवर डालनी चाहिए। इस वेन्यू के ऊपर छब्बीस मैच का एक्सपीरियंस है, सात सौ रन है, चौंतीस के औसत, वन फोर्टी एट का स्ट्राइक रेट, अठारह विकेटें हैं। बॉलिंग फर्स्ट दस मैच में छः, बॉलिंग सेकंड चौदह मैच में बारह विकेटें हैं। इस वेन्यू पे इसका एक शतक है, चार अर्धशतक है, चार थर्टी किया पच्चीस इनिंग्स के अंदर। इरिन बिंस तेरह मैचेस के अंदर one sixty nine run, दो विकेट। विद द बैट आपको बीस तीस रन करके दे सकती है, पच्चीस नाबाद, सत्रह अठारह, आठ छः, बाईस पैंतीस, चेस के ऊपर नौ पंद्रह चौदह सात तीन। और ये बॉलिंग भी कर सकती हैं इस सीज़न के अंदर। रीज़न यह है कि पेरी आपको स्टार्टिंग के मैचेस में बॉलिंग करती हुई नहीं दिखेगी, ठीक है। पेरी ने कहा मैं पहले एक या दो वीक में शायद बॉलिंग ना करूं, उसके बाद मैं बॉलिंग करूंगी। मैंने उनका एक इंटरव्यू देखा था आ, उसके अंदर यूट्यूब के ऊपर, तब जाके मेरे को पता चला कि उन्होंने क्या कहा है। और बात आती है फिर इस टीम में, इस साल निकोल बॉल्टन भी नहीं है। लास्ट ईयर निकोला बॉल्टन खेली थी, जो ऑफ स्पिन डालती थी, तीन चार ओवर का स्पेल होता था उसका। तो इरिन बेंस वो काम करके दे सकती है इस टूर्नामेंट के अंदर, ऐसा मेरा गट फील कह रहा है, दिल कह रहा है। वेन्यू के ऊपर चौबीस मैच में तीन विकेट्स हैं, तीन सौ चौदह रन, अभी तक बहुत कम बॉलिंग करी इसने। फॉर्म जीरो रन जीरो विकेट, ग्यारह रन एक विकेट, इकतीस रन चार विकेट। इसने रिसेंटली द हंड्रेड के अंदर बर्मिंघम फिनिक्स के लिए भी बॉलिंग करी थी।
क्लोए टायरन पाँच मैचेस में 108 रन है, रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा, ये भी बॉलिंग करने आ सकती है। 46 नाबाद 15 बैटिंग फर्स्ट, चेस के ऊपर उनतीस नाबाद 18। वेन्यू के ऊपर छः मैच में एक विकेट, 108 रन है। रिसेंट फॉर्म ठीक रहा है, नौ रन जीरो विकेट, चार विकेट, पच्चीस रन एक wicket, zero wicket, seventy one run zero wicket, नौ रन दो विकेट। मथाल्डा मिचल सात मैचेस में सेवेंटी सिक्स रन तक, इतने खास नंबर्स नहीं है। वेन्यू के ऊपर भी चार मैच में सिर्फ चौदह रन है। पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेती हैं ये, ऑफ स्पिन। मैटलिन ब्राउन बारह मैचेस में आठ विकेट बत्तीस रन है। बॉलिंग फर्स्ट आठ मैच में चार, बॉलिंग सेकंड चार मैच में चार विकेट, सात बार विकेट लेस गई है। इस वेन्यू के ऊपर छः मैच में तीन विकेट्स है, बल्ले से नाइन्टी सेवन रन है। बैटिंग अच्छी कर लेती हैं ये, लंबे लंबे हिट मारने के लिए जानी जाती है। बॉलिंग फर्स्ट तीन में तीन, बॉलिंग सेकंड एक मैच में जीरो विकेट है। फॉर्म पाँच रन दो विकेट, सात रन एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, इस तरह से रहा है। अच्छी प्लेयर है, लेट्स सी. बैट से बहुत एक्सपेक्टेशंस रहती हैं इनसे, बल्ले से। जैस खैर दो मैच में एक विकेट है, बॉलिंग सेकंड करते हुए। ये पहले ब्रिस्बेन हीट के लिए खेल चुकी है वुमेन बिग बैश लीग के अंदर। वेन्यू के ऊपर एक मैच में एक विकेट है, बॉल सेकंड करते हुए। रिसेंट फॉर्म अच्छा रहा है, दो विकेट, एक रन, चार रन, जीरो विकेट, उन्नीस रन, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट। ये डेथ ओवर में डाल सकती है इस गेम में। एंजेलिया गैनफोर्ड दो मैच में जीरो विकेट्स है, एटवुड में वेन्यू के ऊपर पाँच मैच में जीरो विकेट्स है। लोरा चिटेल फिट होती है तो खेलेगी, आठ मैच में चार विकेट्स है। डब्ल्यू एन के अंदर फिट नहीं थी ये इतनी। बॉलिंग फर्स्ट तीन मैच में जीरो विकेट है, बॉलिंग सेकंड पाँच मैच में चार विकेट है, पांच बार विकेट लेस गई है। वेन्यू के ऊपर नौ मैच में सात विकेट्स हैं, बॉलिंग फर्स्ट छः मैच में एक, बॉलिंग सेकंड तीन मैच में छः विकेट है। देखने लायक होगा क्या इस मैच में वापसी कर पाती है या नहीं। बहुत दिनों से क्रिकेट नहीं खेली लोरा चिटेल ने। कैट पैटरसन चार मैच में जीरो विकेट्स है, बॉलिंग फर्स्ट एक मैच में जीरो, बॉलिंग सेकंड दो मैच में जीरो विकेट है। ये सीरियस क्रिकेटर है। इस वेन्यू के ऊपर भी आप नंबर्स देखिए, पांच मैच में ग्यारह विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट तीन मैच में आठ, बॉलिंग सेकंड एक मैच में तीन विकेट है। रिसेंट फॉर्म इसका ये है, देखो आप, एक विकेट, तेईस रन, तीन विकेट, दो विकेट, चार विकेट, एक विकेट। सुप्रीम क्रिकेटर है फिलहाल ये, पैरी अवेलेबल नहीं है इस मैच के लिए, स्टैट्स मैंने दे दिए हैं, बाई चांस आ जाए तो। गैबी सटक्लिफ के स्टैट्स दिए हुए हैं, जड एलन लेग स्पिनर के स्टैट्स हैं, एम एक्स राइट है मीडियम, कैट पिले के भी स्टैट्स हैं, कीपिंग भी करती है शायद ये कैट पिले जितना मुझे याद आता है। Jess Kerr, Kate Patterson, Laura Chetelat starting over along with the Madeline Brown. Death row के अंदर Gardner, Jess Kerr, Kate Patterson. चलते हैं सोफी डंकली की तरफ। हेड टू हेड वेन्यू नहीं खेला, फॉर्म देखो इसका, अड़तीस रन, उनतीस रन, एक विकेट, सिक्सटी एट रन, दो विकेट, चौबीस रन, एक विकेट। इसने इस साल वेल्श फायर के लिए बॉलिंग करी थी जिसके अंदर टैमी बॉनेट खेली थी। तो लेट्स सी इस साल क्या बॉलिंग कर पाती है सोफी डंकली। एक्सपेक्टेशंस तो नहीं है बट बैटिंग से आप उम्मीद कर सकते हो, अच्छे क्रिकेटर है। Meg Lanning one of the legendary cricketers में आती है वर्ल्ड क्रिकेट के अंदर। ये फैब फोर होती है ना वुमेन्स की, उसमें टॉप पे रहती है ये। दस मैच में चार सौ पैंसठ रन है, सड़सठ की औसत है, एक सौ छब्बीस का स्ट्राइक रेट है। बैटिंग फर्स्ट अट्ठाईस, सतहत्तर, तेईस, नाबाद दस, चेस के ऊपर फिफ्टी एट, सैंतीस नाबाद, सड़सठ नाबाद, नौ, छिहत्तर, एटी वन। क्या नंबर है भाई साहब इस प्लेयर के। वेन्यू के ऊपर सोलह मैच में चार सौ नौ रन है, सैंतीस की औसत है और बहुत अच्छे नंबर से सत्ताईस दस तैंतीस एक दस नाबाद फिफ्टी फोर सतहत्तर तेरह इस तरह से। रिसेंट फॉर्म अच्छा है इसका। डब्ल्यू एन के अंदर अच्छा खेली थी विक्टोरिया के लिए, तिहत्तर नाबाद, पूरी टीम ऑल आउट हो गई थी, ये वन डाउन खेलने आती थी और नॉट आउट रहती थी, ऐसी प्लेयर है ये। एल एस कैप्सी ये पहले खेल चुकी है डब्ल्यू बी बी एल इसी टीम के लिए। दो मैच में सोलह रन है, एट के अंदर एक विकेट है, बैटिंग सेकंड पंद्रह एक और बॉलिंग फर्स्ट में दो मैच में एक विकेट था। इस वन पे उसने फोर्टी नाइन रन किया था, बैटिंग फर्स्ट करते हुए एक विकेट निकाला था। आपको ये बॉलिंग करती हुई दिखेगी इस टूर्नामेंट के अंदर। माया बुशीर दो मैचेस में बत्तीस रन है एट के अंदर, बत्तीस बैटिंग फर्स्ट किया था, एक ही बार बैटिंग करी थी इसने। चेस पे बहुत डेंजरस होती है माया बुशीर। फॉर्म दो चौंसठ नाइन्टी फाइव सत्रह तेईस बारह बाईस, बहुत अच्छा टूर्नामेंट गया था इसका, द हंड्रेड का। टच प्लेयर है, बॉल को सिर्फ टाइम करने को देखती हैं। Let's see. Sutherland last year की स्टैंड आउट परफॉर्मर थी ये एनाबेल सदरलैंड। आठ मैचेस में एक सौ ग्यारह रन है, एट के अंदर छः विकेट है और बॉलिंग फर्स्ट चार मैच में तीन, बॉलिंग सेकंड चार मैच में तीन विकेट है। इस के ऊपर दस मैच में मात्र दो विकेट है, बल्ले से नाइन्टी फोर रन है। एक्सपेक्टेशंस मेरी बहुत है इस प्लेयर से, एनाबेल सदरलैंड से। One of the star cricketers में से आती हैं ये, इमर्जिंग प्लेयर है सबसे बड़ी है। टेस्ट फ्लिंटॉफ इस मैच के लिए मौजूद नहीं है, स्टैट्स मैंने दिए, इसके पास बहुत अच्छी पेस है। किम गार्थ लाइन लेंथ बहुत कंसिस्टेंट, छः मैचेस में दस विकेट है, एट के अंदर बारह का स्ट्राइक रेट है, पाँच की इकोनॉमी है। बॉलिंग फर्स्ट तीन मैच में चार, बॉलिंग सेकंड चार मैच में छः, इस वेन्यू के ऊपर चार मैच में तीन विकेटें हैं। Player to watch out. Recent form एक नंबर है इस प्लेयर का। निकोल फॉल्थुम नौ मैचेस के अंदर पचपन रन, नीचे बैटिंग करेगी। वेन्यू के ऊपर पाँच में सात मैच में पाँच रन, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है फैंटेसी प्रोस्पेक्टिव से, आप हैली को लेके जाओ बेस्ट है। साशा मलोनी बारह मैचेस के अंदर दो विकेट है और ये स्टार्टिंग में बॉलिंग नहीं करती थी डब्ल्यू बी बी एल के अंदर, एज ए बैटर खेलती थी। ये तो जब से इस टीम में आई है मेलबर्न स्टार्स में तब से ज़्यादा बॉलिंग करने लगी है ये, तो अच्छी बॉलिंग करती है ये। वेन्यू के ऊपर पाँच मैच में चार विकेट्स हैं, तीन इनिंग्स में बॉलिंग करी है, बॉलिंग फर्स्ट एक मैच में जीरो, बॉलिंग सेकंड दो मैच में चार विकेट है। इसका दिन रहा तीन चार विकेट खोल देती है ये। कभी कभार डेथ में भी बॉलिंग करने आती थी लास्ट ईयर ये। सोफी डे पाँच मैचेस में तीन विकेट, बॉलिंग फर्स्ट एक मैच में दो, बॉलिंग सेकंड तीन मैच में दो विकेट है। इस वेन्यू के ऊपर सात मैचेस में चार विकेट है। रिसेंट फॉर्म थोड़ा सा क्वेश्चन मार्क रहा है इसका। मेली इनिंग वर्क इससे उम्मीद बहुत है। फॉर्म देखो तीन विकेट दो विकेट जीरो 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 चार एक जीरो दो एक, पेस इसके पास। रियास एम सी गिना चार मैच में एक विकेट है। सोफी रेड के स्टैट्स हैं। ओलिविया हेनरी इस मैच में आ सकती हैं। फॉर्म देखो जीरो चौदह छः तैंतीस फोर्टी टू तैंतीस अट्ठाईस, कंसिस्टेंट बैटर है, इस वजह से मैं इसको खिलाना चाहूँगा। स्टार्टिंग और किम गार्थ, इलिंगवर्थ, सदरलैंड डेथ के अंदर किम गार्थ, सदरलैंड, कैप्सी, कैप्सी डेथ में डालने आ जाती है। मैचअप देखते हैं। अलाइसा एली का मैचअप बनता है यहाँ पर किम गार्थ के सामने। आठ इनिंग्स में तीन बार आउट किया है, फोर्टी सेवन बॉल में फोर्टी एट रन है और आप देखोगे अलाइसा एली ऑप्शन के सामने फंसती है और फंसती है लेग स्पिन के सामने।
Suzie Bates against Kim Garth, दस इनिंग्स में चार बार आउट किया, पचास बॉल में इक्यावन रन देखे। तो दोनों ओपनर्स को किम गार्थ का थ्रेट रहने वाला है इस गेम के अंदर। पैरी मौजूद नहीं है। गार्डनर की बात रहे अगेंस्ट एनाबल सदरलैंड, पांच इनिंग्स में तीन बार आउट हो चुकी है, उन्नीस बॉल में मात्र अठारह रन है। Erin Binns against Kim Garth, चार इनिंग्स में दो बार आउट हुई हैं, चौदह बॉल में चौदह रन है, ये भी ऑप्शन के सामने फंसती हैं। ट्रोयन वर्सेस किम गार्थ, छह इनिंग्स में चार बार आउट हो चुकी हैं, फोर्टी सेवन बॉल में साठ रन है और इनकी दिक्कत आती है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर से। सोफिया डे ने भी इसको एक बार आउट कर रखा है। मैकलिन ब्राउन, मथाल्डा क्रिमिचल का कोई खास मैचअप नहीं है। नेक्स्ट चैप्टर की तरफ चलते हैं, Melbourne Stars. Sophia Dunkley against Gardner, चार इनिंग्स में एक बार आउट हुई है, चौबीस बॉल में मात्र पंद्रह रन है। जैस खैर ने पैंतीस बॉल में अट्ठाईस रन देके छह इनिंग्स में दोबारा आउट किया है। Jess Kerr natural in swing bowler है, बॉल को अंदर लाती है डंडों की तरफ। Meg Lanning versus Suzie Bates, but Bates कहाँ बॉलिंग करती है आजकल, कोई खास मैचअप नहीं है मैग लैनिंग का, टॉप कैप्टनसी ऑप्शन बन जाती है। कैप्सी वर्सेस गार्डनर, सात इनिंग्स में तीन बार आउट किया है, चौबीस बॉल में चौंतीस रन देके। Maia Bouchier versus Erin Binns, zero run से एक बॉल में एक बार आउट किया है। ये फंसती है लेग स्पिन के सामने, सत्रह इनिंग्स में पांच बार आउट हुई हैं। एनाबल सदरलैंड की बात करें अगेंस्ट टेल, तीन इनिंग्स में दो बार आउट हुई हैं, दस बॉल में नौ रन है। किम गार्थ वर्सेस गार्डनर, सोलह बॉल अठारह रन, तीन इनिंग्स में दो बार आउट किया है। Nicole Faltum versus Gardner, Matilda Brown एक एक बार आउट कर रखा है। और आप देखें पचास हज़ार रुपये का गिव अवे देखने को मिलेगा इसी दिन। आ, मैच नंबर सत्रह है, उन्नीस तारीख को जिस दिन ये मैच होगा, दोपहर दो बजे मैच है India बांग्लादेश का, पचास हज़ार रुपये का गिव अवे, साइन अप कर लेना। लीडर बोर्ड चल रही है भाई साहब, ये एक्सक्लूसिव Stats Guruji की लीडर बोर्ड है। और देखो सबसे बड़ी बात क्या है, ये लीडर बोर्ड वैलिड है WBBL की भी। अगर आप WBBL के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हो उसके अंदर भी वो अमाउंट को काउंट किया जाएगा इस लीडर बोर्ड के अंदर। तो पार्टिसिपेट करिएगा आप, WBBL खेलो माई मास्टर के ऊपर, बहुत अच्छा टूर्नामेंट है। पहले रैंक पर निंजा, दूसरे पे KTM, तीसरे पे हीरो एक्सट्रीम, चौथे पे अपाची, पांचवें पे आईफोन 15 प्लस, दसवें रैंक पे आपको माउंटेन बाईसाइकिल मिल जाती है। अब इधर की रैंकिंग आप देख सकते हो, पहले रैंक पे विवेक भाई है 88 लाख से, दूसरे पे रौनक, तीसरे पे लावेश भाई। ऐसे करते करते आप देखो कि नीतीश भाई ग्यारहवें पे हैं, पंद्रहवें पे सचिन भाई हैं, साढ़े बारह हज़ार के इन्वेस्टमेंट के साथ। और वर्ल्ड कप की लीडर बोर्ड आप देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है माई मास्टर इलेवन का। कॉमन कैप्टन गार्डनर सदरलैंड अलग जाना है तो कैप्सी है, मैग लैनिंग है, किम गार्थ और अलाइसा एली को भी रोटेट किया जा सकता है। चलते हैं फैंटेसी टीम्स की तरफ। फिलहाल मैंने टीम इस तरह से बनाई है, कैप्टन मेरे पास गार्डनर है, वाइस कैप्टन सदरलैंड है। आप चाहे तो कैप्सी को वाइस कैप्टन कर सकते हो, अगर आपको टीम में दिखता है कैप्सी फिफ्थ बॉलिंग ऑप्शन है तो आप इसको कर देना, वरना सदरलैंड के साथ जाइए जो डेथ में बॉलिंग करेगी और आपको बैटिंग भी थ्री डाउन करती हुई दिख सकती है, इवन टू डाउन भी आ सकती है।
मैग लैनिंग, डंकली, ट्रॉयन और यहाँ से हैली है। एरिन बर्न्स को मैंने जब पंत लिया है, मेरा कॉल होगा यहाँ पर तीन में से दो प्लेयर्स को लेने का, ट्रॉयन, एरिन बर्न्स, मैटलिन ब्राउन। ये तीन में से आप किसी दो प्लेयर को लेके जाइएगा। मैटलिन ब्राउन भी बहुत अच्छी पिक है, बैटिंग कर लेती है, लंबे लंबे हिट मारती है, डेथ में तक बॉलिंग करने आ सकती है। कैट पैटरसन से बहुत उम्मीद है, जैस कर बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर रहने वाली है। जनता ने साशा मोलोनी को लिया है, वो भी अच्छी पिक है, बट मैं जाऊंगा यहाँ पर एक एक्स्ट्रा पेसर के साथ जो डेथ में बॉलिंग कर ले। हैली इंपॉर्टेंट कॉर किसी की तरफ नहीं देखना है। यहाँ से पैरी अवेलेबल नहीं है इस मैच में, इसको मत पिक करना पैरी को। मैग लैनिंग इंपॉर्टेंट है, डंकली यहाँ पर एक अच्छी पिक रहनी चाहिए। ट्रोयन आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से कुछ ना कुछ करके दे सकती है, फॉर्म इसका अच्छा है, पॉजिटिव एटीट्यूड था। सूजी बेट्स का फॉर्म बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क रहा है, इस मैच में रन्स बना दे तो बात अलग है, बट मैं फॉर्म वाइज देख रहा हूँ। माया बुशीर मात्र तेरह परसेंट जनता ने लिया है, by chance as a opener mention हो जाती है तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक हो जाएगी, होनी नहीं चाहिए क्योंकि ओपनर पे तो मैग लैनिंग और डंकली आनी चाहिए मोस्टली, तो और वन डाउन कैप्सी आएंगी या टू डाउन भी आ सकती है कैप्सी। माया बुशीर क्या पता वन डाउन आ जाए, इनकी इंपॉर्टेंस फिर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। माया बुशीर की बहुत अच्छी प्लेयर है, टच प्लेयर है, पावर प्ले का ज़्यादा अच्छे से इस्तेमाल करती है जो मैंने ऑब्जर्व किया हुआ है, फील्ड को खेलती है अच्छे से ये। Gardner important, Capsey important, Sutherland important, Kim Garth यहाँ पे एक अच्छी पिक है। एरिन बिन्स और मैटलिन ब्राउन सिक्स एक को आप लेके जा सकते हो। यहाँ से जैस खैर मेरे को अच्छी पिक लगी, कैट पैटरसन अच्छी पिक लगी, चिटेल फिट होती हो तो आप ले सकते हो, अच्छी बॉलर है। शाशा मुरानी को भी ट्राई कर सकते हो, और मैं किसी के लिए ट्राई करने के लिए नहीं कहूँगा। इनिंग वर्थ है, ये भी अच्छा डाल लेती है, दिन रात विकेट्स निकाल के जा सकती है। बस देखते रहिए Stats Guruji, मिलते हैं टेलीग्राम के ऊपर। Love you guys, see you soon, जय हिंद and all the best for this big clash. मिलते हैं टेलीग्राम के ऊपर दोपहर के डेढ़ बजे।